नमस्कार, मैं पूजा पुनेठा हूँ और आप सुन रहे हैं Bal Khabarnama India for children की तरफ से आपका स्वागत है। आज एक अगस्त और दिन सोमवार है। सबसे पहले हम नजर डालेंगे सुर्खियों पर। झारखंड से लड़कियों की trafficking करने वाले गैंग के चार सदस्य गिरफ्तार। मध्य प्रदेश के सागर में एक ही सिरिंज से उनतालीस स्कूली बच्चों को कोविड का टीका लगाया। बिहार में अब बाल विवाह रोकने में मुखिया मदद करेंगे। मध्य प्रदेश के इंदौर में नौ साल की बच्ची से मामी ने की प्रताड़ना। अब खबरें विस्तार से। झारखंड से लड़कियों की trafficking करने वाले गैंग के चार सदस्य uttarpradesh के अलीगढ़ से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। तीन लड़कियों को बरामद किया गया है। मुस्लिम युवक हिंदू नाम से आधार कार्ड बनाकर ये गिरोह चला रहे थे। मध्य प्रदेश के सागर में एक ही सिरिंज से उनतालीस स्कूली बच्चों को कोविड का टीका लगाया गया। टीकाकरण अधिकारी निलंबित कर दिया गया। बिहार में अब बाल विवाह रोकने में मुखिया मदद करेंगे। अगर कोई बाल विवाह का मामला सामने आता है तो संबंधित वार्ड सदस्य व मुखिया जिम्मेदार माने जाएंगे। मध्य प्रदेश के इंदौर में नौ साल की बच्ची ने बिस्तर पर पेशाब कर दिया तो उसकी मामी ने गरम चिमटे से उसको दाग दिया। नदी में बहा देने की धमकी भी दी। डरकर बच्ची घर छोड़कर भाग गई। बच्ची के माता-पिता की कोरोना काल में मृत्यु हो गई थी। मामा मामी ने बच्ची को गोद ले लिया था। पुलिस ने कहा है कि बच्ची के बयान के बाद पॉक्सो एक्ट में ये केस दर्ज किया जा सकता है। अब कुछ राष्ट्रीय खबरें। निर्वाचन आयोग ने कहा है कि अब सत्रह साल की उम्र के युवा नवंबर से मतदान के लिए आवेदन कर सकेंगे। मध्य प्रदेश के सरकारी स्कूलों में टीचरों के फोटो लगाए जाएंगे ताकि डमी टीचर ना पढ़ा सकें। कई जिलों में डमी टीचरों के द्वारा पढ़ाए जाने की शिकायत सामने आई है। तमिलनाडु के शिवगंगा जिले में बारहवीं के एक छात्र ने खुदकुशी कर ली है। पिछले पंद्रह दिनों में यह खुदकुशी का तीसरा मामला है। इससे पहले दो छात्राओं ने खुदकुशी कर ली थी, जिसे लेकर काफी हंगामा हुआ था।
हरियाणा के फरीदाबाद में डॉक्टर बनकर गर्भपात करवाने का एक रैकेट चला रहा था दसवीं पास युवक। स्वास्थ्य विभाग ने टीम बनाकर उसे पकड़ा और पुलिस को सौंप दिया। मेघालय के भाजपा उपाध्यक्ष को तुरा में अपने फार्म हाउस पर वैश्यालय चलाने के आरोप में uttarpradesh के हापुड़ में गिरफ्तार कर लिया गया है। मेघालय पुलिस ने फार्म हाउस से पाँच नाबालिग लड़कियों को रेस्क्यू भी किया है। बिहार के बेगूसराय में फूल तोड़ने निकली दो किशोरी व एक बच्चे को आवारा कुत्तों के झुंड ने घेर लिया। डर के मारे तीनों ने कुएं में छलांग लगा दी। 16 वर्षीय किशोरी की डूबने से मौत हो गई और दो को ग्रामीणों द्वारा बचाया गया। पंजाब व हरियाणा हाई कोर्ट ने कहा है कि तलाक के बाद मां ही अपनी बच्चे को अपने पति की सहमति से गोद ले सकती है। uttarpradesh के आगरा में 10 साल की दिव्यांग बच्ची को आवारा कुत्तों ने नोचा, 40 टीके लगे और अभी भी हालत गंभीर है। केरल हाईकोर्ट ने कहा है कि अविवाहिता का बच्चा भी देश का नागरिक आईडी में मां का नाम लिख सकता है। अब कुछ बाल अपराध से जुड़ी खबरें। uttarpradesh के मुरादाबाद में 24 वर्षीय किशोरी से कई बार दुष्कर्म करने और गर्भपात करवाने के मामले में पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग को गिरफ्तार कर लिया गया। हरियाणा के फरीदाबाद में सात साल की भतीजी से डिजिटल रेप करने के आरोप में दोषी चाचा को 10 साल की सजा सुनाई गई। महाराष्ट्र के नागपुर में 11 साल की नाबालिग लड़की से एक महीने तक सामूहिक दुष्कर्म के मामले में नौ लोगों को गिरफ्तार किया गया। uttarpradesh के संभल में मस्जिद में दीनी तालीम लेने के लिए आई छह वर्ष की बच्ची से शिक्षक ने किया दुष्कर्म। गुजरात के सूरत में मजदूर की तीन साल की बेटी से दुष्कर्म और हत्या करने के मामले को विशेष पॉक्सो अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है। अब कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरें। कनाडा ने भारतीय छात्रों के 50 फीसदी वीजा आवेदन रद्द कर दिए हैं। उच्च शिक्षा के लिए गए थे आवेदन। पोप फ्रांसिस ने कनाडा के कैथोलिक स्कूलों में बच्चों पर किए जा रहे अत्याचारों के लिए माफी मांगी है। यूनिसेफ ने अपने ताज़ा सर्वे में कहा है कि भारत में 11 से 14 साल की उम्र में पढ़ाई छोड़ने वाली लड़कियाँ 70 प्रतिशत घट गई हैं। रूस की राजधानी मॉस्को में शतरंज खेलने के दौरान रोबोट ने सात साल के बच्चे की उंगली तोड़ दी।
अमेरिका में छह साल के बच्चे ने पाँच साल की बहन के सिर में गोली मारी, बच्ची की मौत हो गई। इस मामले में पुलिस ने माँ-बाप को गिरफ्तार कर लिया है। अगले हफ्ते इसी समय सोमवार को फिर से सुने बाल खबरनामा। तब तक के लिए India4children की तरफ से मैं अपनी संपादकीय टीम विवेक श्रीवास्तव, रोहित श्रीवास्तव और पिनाकी रोतेरा की तरफ से आपसे इजाज़त चाहूँगी।